मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि यदि आप एक चर्च में जाते हैं लगातार अगर आप किसी सत्संग में, किसी कलीसिया में, किसी चर्च में आप जब जाते हो तो उस वहाँ पर किस प्रकार आपको अपना जीवन निर्वा करना है वहाँ पर आपकी जिम्मेदारियां क्या है कलीसिया में आप आते हैं तो क्यूं आते हैं ये सब कुछ जानना आपके लिए जरूरी है ये कोई साधारन, कोई धार्मिक स्थल नहीं है जिसमें हम सिरफ चुपचाप आएं और माथा टेकें और दो मिनट की प्रातना करें और चले जाएं ये उस प्रकार की जगा नहीं है ये एक परिवार है दुनिया भर में जितने भी चर्च हैं कहाँ पर मैंने बोला? दुनिया भर में जितने भी चर्च हैं जिसको हम स्थानिय कलीसिया कहते हैं जिसको हम लोकल कलीसिया लोकल सत्संग कहते हैं जैसे हमारे गुडगाओं शहर में लगभग पचास से साथ छोटे छोटे चर्च हैं, छोटे बड़े, कुल मिला के कितने हैं, कितने हैं, लगभग 50 से 60 चर्चिज हैं, गुडगाओं शहर में, उस प्रकार पूरी दुनिया में ऐसी लाखों, लाखों ऐसी कलीसिया हैं, ऐसे चर्च होंगे, और उसमें जो लोग आते हैं न, वो ऐसे न नहीं हैं, कि हमारा प्रभू अलग है, उनका प्रभू अलग है, हम पूरी दुनिया की जितनी भी कलीसिया हैं, दुनिया भर में जितने भी सत्संग चलते हैं, हमारा प्रभू एक है, इफिसियों के चार में लिखा है, हम एक शरीर के अंग हैं, हम एक बात पर विश्वास क उपर से पूरी कलीसिया को एक देखता है लेकिन उस कलीसिया में हम उन्नती कैसे करें हम कैसे बढ़ें हम कैसे और जादा आगे बढ़ें प्रभू में वो कैसे होगा वो कलीसिया है हर रोज कलीसिया है चर्च बदलने से नहीं होगा हमें एक स्थानिया लोकल कलीसिया में टिक यह प्रैक्टिकल शिक्षा है, यह ऐसी शिक्षा है कि इसके जरीए से आप अपना मसीही जीवन कलीसिया में जिम्मेदारी के साथ निभा सकते हैं, और उसके लिए ये तीन हफते हम आपको इस विशे पर सिखा रहे हैं कि कलीसिया में हमारे आपसी संबंध, एक दूसरे के सा हमारे रिष्टे नाते, हमारी दोस्तिया, हमारा उठना बैठना एक दूसरे के साथ, और फिर कलीसिया में हमारी जिम्मेदारिया क्या है, हमें क्या करना है चर्च में, क्या मेरा काम सिरफ चर्च में आना है, या और भी मेरी कुछ जिम्मेदारिया है, इन विशे पर हम आपको बताया था कि प्रतेक व्यक्ति या परिवार कलीसिया में अकेले तो आता है, लेकिन अकेले रहने के लिए नहीं आता, अकेले हो जाने के लिए नहीं आता, हाँ वो अपने घर में अकेला होता है, लेकिन जब वो चर्च में आता है, तो सिरफ प्रभू से मिलने नहीं लोगों से भी मिलने आता है हालेलुया प्रतेक व्यक्ति कलीसिया में परमेश्वर के साथ अपने व्यक्तिकत संबंद को दर्शाने के लिए और उसको बढ़ाने के लिए आता है कितने लोग है आज यहाँ पर जो प्रभू से प्यार करते हैं इसलिए आये हैं दिखाने के लिए प्रभू को कि प्रभू मैं तुझे पर विश्वास करता हूँ तू मेरा प्रभू है जो चर्च में परमेश्वर को दिखाने आये हैं कि प्रभू तू हमारा पिता है और हम तुझे से प्यार करते हैं कितने लोग है कितने लोग प्रभू से प्यार करते हैं हम चर्च में क्यों आते हैं प्रभू से मिलने आते हैं मैं हिंदी में बोल रहा हूँ आपको हिंदी आती है कितने लोग को हिंदी आती है मैंने ये कहा कि चर्च में हम परमेश्वर से मिलने आते हैं कितने लोग हैं जो यहाँ पर जो परम्यात्मा से मिलने आएं हाथ उठाएं? ओके, ओके, और कितने लोग हैं जो यहाँ पर आकर प्रभू के और नस्दीक आना चाहते हैं हाथ उठाएं? ठीक है, अब देखें सामने क्या लिखा कि हर एक आदमी चर्च में केवल प्रभू के साथ अपने रिष्टे को दिखाने और उस रिष्टे को बढ़ाने के लिए नहीं आता, सिरफ वो नहीं है हमारा काम, परन्तु वो ऐसा एक समू या समाज के संदर्ब में करता है, हम सब मि करके प्रभू की अरादना करते हैं, संडे को शाम को हम सब कितने बज़े आते हैं, छे बज़े आते हैं, इसका मतलब परमेश्वर की अरादना हम करते हैं, सत्संग में हम आते हैं, परमात्मा को मिलने के लिए आते हैं, लेकिन एक साथ मिल करके आते हैं, हम एक समय पर सब लोग इखटा हो जाते हैं लेकिन जब हम ऐसा करते हैं तो हम सिरफ प्रभू को मिलने नहीं आते हम कलीसिया में भी क्या लिखा है कलीसिया समू में भी संबंध स्थापित करता है वो आदमी जो चर्च में आता है सिरफ प्रभू से नहीं मिलता है और किस से मिलता है बोलें किस शब्दों में हमारी जिम्मेदारी हमारा आत्मिक काम केवल प्रभू के साथ रिष्टा रखना ही नहीं एक दूसरे के साथ भी रिष्टा रखना जरूरी है अलेलुया अलेलुया और इसलिए हमने आपको दिखाया था पिछले हफ़ते we were created to belong in a community and have nurturing relationships in it हिंदी में हम पढ़ेंगे इसको हमने पिछले हफ़ते ये सीखा था कि हम एक समुदाय का हिस्सा हम एक समुदाय के हिस्सा होने के लिए और उसमें मजबूत संबंधों के लिए रचे गए हैं प्रभू ने हमें बनाया ही इसलिए है हमारा परमेश्वर जो है वो स्वयम एक समु है हमारा परमेश्वर स्वयम एक समुदाय है परमेश्वर के समुदाय में बताओ कौन-कौन है परमेश्वर के समुदाय में कौन-कौन है सारे बोले पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा तुम्हारी फोटो अच्छी आ रही है पती पतनी अब तुम इन्जॉई करो ये नहीं कहा प्रभू ने क्या कहा? कि तुम समाज को बनाओ, एक अच्छे समाज को बनाओ जिसमें मेरा चरित्र, मेरी बाते, मेरा प्यार, मेरी शिक्षा, मेरा राज उस समाज में दिखना चाहिए परमेश्वर ने हमको बनाया इसलिए कि एक अच्छा समाज तयार हो हम सब मिलके एक दूसरे के साथ हम रहें इसके लिए हमें प्रभू ने बनाया था येशु मसी के बारे में हम देखते हैं येशु मसी स्वयम अकेला रहा बताइए येशु मसी जब इस दुनिया में था तो क्या येशु मसी अकेले रहे 30 साल तक अपने परिवार में रहे उसके बाद 3 साल तक अपने मृत्यू होने तक 3 साल तक येशु कहा रहा अपना घर छोड़ दिया और किसके साथ रहा बारा चेलों के साथ येशु मसी मिल के रहा येशु मसी एक्चली येशु मसी हमारे बिना खुश रह सकता है लेकिन वो संबंधों को रखने वाला परमेश्वर है हमारे साथ मेल मिलाप रखने वाला परमेश्व येशुमसी जिस समय मर रहे थे क्रूस पे जब वो अपनी जान दे रहे थे तो हमने क्या देखा वहाँ पे येशुमसी क्रूस पे मर रहे हैं उस समय भी सिरफ मरने का जो काम था उनके पास उनको अपनी जान देनी थी केवल वही काम नहीं कर रहे थे मरते दम पे भी वो एक मरते हुए डाकू के साथ जिसने पस्चताप किया उसके साथ क्या कर रहे थे संबंद स्थापित कर रहे थे येशु मसी संबंद रखने वाला परमेश्वर है तो अगर हम प्रभू के लोग हैं हम प्रभू से प्यार करते हैं लेकिन हम एक दूसरे के साथ भी प्रेम अपना दिखाते हैं, एक दूसरे की भी हम सेवा करते हैं, एक दूसरे की हम मदद करते हैं कि वो प्रभु में आगे बढ़े, अगर कोई प्रातना नहीं कर रहा है, हम उसको बोलते हैं, भाई प्रातना कर, चल मैं तेरे साथ प्रातना करूँ, अगर कोई बिमार है, हम केवल अपने घर में कोई बिमार है, केवल उनकी चिंता नहीं करते, अगर चर्च में कोई बिमार है, हम उनकी सुधी लेने के लिए पहुंच जाते हैं, अगर हमारी कलीसिया में कोई खुशी का समय है, अगर किसी किसी की शादी है, किसी की घर में बेटा या बेटी पैदा हुआ है, किसी की घर में कोई और खुशी की बात है, तो हम उनकी खुशी में शामिल हो जाते हैं, अगर किसी कलीसिया चर्च के, सत्संग के, अगर किसी परिवार के घर में कोई दुख की बात है, हम तुरंत वहाँ पहुंच जाते हैं आपको मालू में सिर्फ परमेश्वर समुदाये नहीं है सिर्फ येश्व मसी समुदाये में रहा ऐसा नहीं है जब कलीसिया की शुरुवात हुई सब मुझे बताएं कलीसिया की शुरुवात कब हुई थी चर्च की कलीसिया की और जब दुनिया में पवित्रात्मा आ गया तो पवित्रात्मा के आ जाने से जिस दिन पवित्रात्मा आ गया अधिकारिक रूप से उस दिन कलीसिया का जनम हो गया। जब सब येश्यू के नाम पर विश्वास करने लगे, उनके जीवन से हमने इन बातों को देखा था, किन बातों को देखा था? हमने देखा था प्रेड़तों के काम दो के 42 में, पढ़ें क्या लिखा हुआ है? लोग क्या करते थे एक साथ? सब पढ़ सकते हैं? सब जो और से पढ़ सकते हैं? लोग एक साथ वचन सीखते थे, सोचने की बात है, मिल करके, सारे बोलो मिल करके, ध्यान से सुने, बाइबल के अनुसार, इस पद के अनुसार, हम इस खंड के अनुसार हम देखते हैं, जो पहला काम कलीसिया ने मिल के करना चाहा, the first thing that the church did together was what? learning the word of God. जो पहला काम कलीसिया ने किया मिल करके, वो क्या था? परमेश्वर के वचन को सीखना था. आप अपने आप से पूछें, परमेश्वर का वचन सुनने के लिए एक साथ, संडे के दिन आने के लिए परमेश्वर का वचन सीखेंगे, इसके लिए कितना आपका दिल करता है? जो प्रभु के प्रेम में डूबी हुई कलीसिया थी, जो येशु मसी को सचमुच में आदर सम्मान करते थे, जब वो लोग इखटे होते थे न सत्संग में, तो पहला काम क्या करते थे? अपने पास्टर के द्वारा क्या सीखते थे? वचन को सीखते थे. आप अपने जीवन में जांचे वचन से प्यार करने वाले हैं या वचन के समय भागने वाले हैं? वचन को प्यार करते हैं? वचन को सुनना चाहते हैं? वचन को सीखना चाहते हैं? वचन पढ़ना चाहते हैं? परमेश्वर हर संधे जब हम चर्च में आते परमेश्वर हमसे क्या बात करना चाहता है ये जानना चाहते हैं सुनना चाहते हैं अगर आप लोगों का संडे का चर्च मिस हो भी गया, अगर आप किसी कारणवर्श चर्च नहीं आये, तो क्या आप अगले दिन, उसके अगले दिन, क्या आप YouTube पे जाकर के संडे को क्या वचन आया था, मैं तो नहीं आया चर्च में, मैं सुनना चाहता हूँ क्या आप सुनते हैं वचन क्यूंकि हम लोग record करते हैं क्या आप सुनते हैं कलीसिया क्या करती थी एक साथ वचन सीखती थी दूसरा उनके अंदर खुबी मिल जुलकर वो वचन सीखते थे एक साथ और वो क्या करते थे, क्या लिखा है? एक साथ संगती करते थे, एक साथ मिल के समय बिताते थे, एक साथ एक दूसरे को एंकरेज करते थे और क्या करते थे? एक साथ प्रभु भोज में भाग लेते थे हम सब को मालूम है कि महीने के पहले दिन प्रभु बोज होता है क्या उस दिन हमारा मन तडपता है क्या हमारी priority होती है कि आज तो प्रभु बोज है आज मुझे जाना ही जाना है क्यों ये नहीं कि मैं प्रभु बोज लूँगा ये कि हम सब मिलकर प्रभु भोज लेंगे ये भावना है आपके अंदर प्रभु भोज अगर मैं आपको आपके घर आके एक एक करके दे सकता हूँ actually दे सकता हूँ मैं बिमार लोगों को प्रभु भोज ऐसी दिया जाता है जो हस्पताल में हैं मरने वाले हैं बिलकुल बिमार हैं वो सत्संग में तो नहीं आ सकते पूरी दुनिया में पास्टर उनको प्रभु भोज देने के लिए उनके घर में जाते हैं आपके साथ भी हम ऐसा कर सकते हैं लेकिन प्रभु भोज किस चीज को दर्शाता है प्रभु भोज सिर्फ इस बात को नहीं दर्शाता कि येशु हमारे लिए मारा गया गाडा गया और जिन्दा हो गया प्रभु भोज ये भी दर्शाता है कि उस येशु में हम सब एक हैं इसलिए हम मिल करके लेते हैं क्या आपके अंदर इच्छा है चाहे कुछ भी हो मुझे महीने के पहले इत्वार तो चर्च में जाना ही जाना है क्यूंकि मैं मसी की दे का अंग हूँ और मुझे कलीसिया के लोगों के साथ मिलकर प्रभु भोज में भाग लेना है और क्या करते थे एक साथ वो एक साथ प्रात्ना करते थे ये है चर्च की तस्वीर ये है असली सत्संग की तस्वीर ये है असली कलीसिया की तस्वीर ये काम वो मिलके करते थे आप अपने जीवन को जान सकते हैं क्या आप मिल करके ये काम करने के लिए समर्पित हैं या आप चर्च में सिरफ छोटे मोटे बातों के लिए आना चाहते हैं इस ये काम करने के लिए चर्च में हमें आना है वचन सीखने के लिए संगती करने के लिए प्रभु भोज में भाग लेने के लिए प्रातना करने के प्रभू के लिए एक साथ। कितने लोग हैं जो बुद्वार की प्रातना को आशीश, चंगाई, मध्यस्त प्रातना करने में कितने लोग इच्छुक हैं। अफ्कोस जो दूर वाले हैं प्रभू आप लोगों के दिल को जानता है। प्रभू के लिए परमेश्वर की दुहाई देते थे और क्या होता था? चमतकार होने लगते थे। और जब चमतकार होते थे वो प्रभू के डर से भर जाते थे। प्रभू के दर्शन को पा लेते थे। जब प्रभू का काम कर लिया तो पता चल गया ये तो इनसान अपनी त यहुदी लोग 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 य ऐसे प्रभु की महिमा से भर जाते थे किते लोगों को समझ में आ रहा अपना हाथ उठाएं प्रभु का धन्यवाद हो 2 के 44 में हमने देखा था कि उनकी बहुत सी चीजें सांजे की थी बहुत सी चीजों को वो मिल बांट के इस्तिमाल करते थे और क्या देखा था 45 में वो एक दूसरे के लिए कुर्बानी देने को तयार थे मतलब इसमें हम क्या देखते हैं अपनी जमीन लोग बेच देते थे कि चर्च में किसी के घर में बहुत बड़ी तंगी चल रही है बहुत बुरा हाल है तो लोग अपनी जमीने बेच रहे है ताकि लोगों की मदद हो सके एक दूसरे के लिए कुर्बानी दे देना जो अपना है दूसरे के लिए दे देना क्या इस प्रकार की भावना आप रखते हैं अपने चर्च के लोगों के लिए अपने आसपास के लोगों के लिए हमारे बीच में एक परिवार है मैं खुदा के धन्यवाद करता हूँ वो परिवार इस समय बहुत कठिन हालातों में होके गुजर रहा है पिछले संडे दो इसलिए मैं बहुत खुश हूँ आप लोगों के अंदर प्रभू काम कर रहा है दो लोग, दो नौजवान मेरे पास आए और एक ने कहा कि मेरे पास 2000 रुपे हैं आप इस व्यक्ति के लिए इस्तिमाल कर लीजे मैंने बोला कि उस व्यक्ति के लिए तो अभी पैसे नहीं चाहिए लेकिन अगर आप 2000 रुपे दे रहे हैं तो एक और भाई है जिनका बहुत बुरा हाल है इस समय वो तंगी में चल रहे है क्या वो 2000 हम उनको दे सकते हैं उस भाई ने बोला हाँ भाई आप दे सकते हैं एक और नौजवान मेरे पास आया इस बात से बहुत बड़ी राकम तो नहीं है 2000, 2000, 4000 क्या पता उनकी जुरुत बहुत जादा हो लेकिन ये भाई बहुत अच्छा है मैं आप लोगों को ये नहीं कह रहा हूं कि आप अपनी जेव में से 2000 निकाल के बांटे भेरे मैं ये नहीं कह रहा हूं लेकिन ऐसा भाव रखें कलीसिया में यदि कोई है जिसको कोई basic चीजों की आवशकता है तो उनके लिए हम सब को खड़े होना चाहिए आप मेरे साथ हैं ये कलीसिया क्या चरित्र है ये कलीसिया का जीवन शैली ऐसी है the lifestyle of the church जो हम देखते हैं कलीसिया का lifestyle कलीसिया की जीवन शैली है ये 46 में हमने देख 46 में लिखा है वो एक साथ church जाते थे Hallelujah वो एक साथ church जाते थे और वो एक साथ खुशिया मनाते थे अच्छे पल मिलके एक साथ सब celebrate करते थे इतनी सारी एकता है इतनी सारी togetherness को हम देखते हैं और सामने देखें इतनी सारी एकता का नतीजा क्या निकला उस कलीसिया के लिए इतनी सारी जो एकता है जो सब कुछ एक साथ कर रहे हैं इसका फल क्या निकला उन्होंने अपनी कलीसिया को बढ़ते हुए देखा Hallelujah कि उन लोग वो लोग एक साथ सूसमा चार बांटते थे स्पश्ट रूप से नहीं लिखा है सिरफ उनका जीवन ऐसा है कि उनके अंदर आकर्शन इतना है प्रभू की महिमा का प्रभू की शक्ती का वो अपने चलते फिरते प्रभू की महिमा करते होंगे और लोग उनके साथ जुड़ जाते थे इस बचन में क्या पढ़ते हैं हर रोज नए नए लोग कलीसिया में जुड़ जाते थे और उनके साथ मिलकर प्रभू की अरादना करने लगते थे तो हमने ये देखा है कि कलीसिया में जो कलीसिया मिल जुल कर रहती है सब लोगों से बोल रहा हूं और अपने आप से बोल रहा हूं ये बहुत जरूरी है चर्च में सिर्फ प्रभू से मिलने मत आओ चर्च में प्रभू से मिलने के बाद प्रभू से मिल करके प्रभू की शक्ती को हासिल करके एक और काम में लग जाओ और वो है एक दूसरे की से सिर्फ प्रभू से मिलने नहीं आते हैं, आते हैं, प्रायॉरिटी प्रभू है, प्रमुख वही है, लेकिन जब हम सत्संग में आ जाते हैं, चर्च में आ जाते हैं, तो प्रभू से मिलने के बाद, प्रभू हमें अपने प्रेम से भरता है, प्रभू हमें सेवा के लिए बु आपसी संबंद कलीसिया में हमारे बनने चाहिए, आपस में हमारी अच्छी गहरी दोस्तिया होनी चाहिए, मुझे पता है कि आप में से बहुतों का डिल तूटा है आपस में, चर्च के लोगों के द्वारा एक चर्च के व्यक्ति ने, दूसरे चर्च के व्यक्ति के बारे मे या तो बुरा बोला है या बुरा सोचा है या उनके साथ उनकी उनका जगडा हो गया है ऐसा हुआ है मुझे मालूम है लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि परमेश्वर आपसे ये चाहता है कि आप चर्च में आपसी संबन रखना छोड़ दे क्योंकि हम सब लोग है हम सब अभी भी human beings है हमारे अंदर भावनाए है हमारे अंदर गुसा है जिसको हमें काबू करना है हमारे अंदर प्यार है जिसको हम व्यक्त करना चाहते हैं कभी-कभी हमें कोई समझ नहीं सकता हमने चर्च में किसी को कुछ बोला उसने मेरी बात का गलत मतलब निकाल दिया और वो व्यक्ति मुझसे नराज हो गया और मुझे लगता है कि अरे मैंने तो से कुछ बोला ही नहीं वो क्यूं वो तो ऐसी बुरा मान के बैठ गया और इस प्रकार दूरियां आनी शुरू हो जाती है आपको पता है हमारे इंसानों के बारे में इवन क्रिस्टियन्स के बारे में एक चीज ये है सब दुनिया के सब लोगों के बारे में है बच्पन से हमारे अंदर है क्योंकि पाप हमारे अंदर है वो ये है हम सब स्वार्थी है Actually, मनुष्य क्या है? स्वार्थी है और वो जो स्वार्थ है हमारे अंदर जो छुपके बैठा हुआ है हम केवल अपने बारे में सोचना चाहते हैं वो उमड़-उमड़ के हमारे रोज-रोज की बातों में सामने आता है और अगर हम प्रभू के साथ लगातार, strongly प्रभू के साथ हम नहीं चल रहे हैं न उस स्वार्थ में हम चलने लगते हैं और अपने बारे में सोचने लगते हैं दूसरों के बारे में नहीं सोचते हैं इसलिए मनुष्य बाइनेचर ऐसा है वो स्वार्थी है अपने बारे में सोचता है प्रभू के चीज़ों का हम सामना करते हैं, हमारे अंदर के दुश्मन, आपको याद है हमारे अंदरूनी दुश्मन? वचन याद है आप लोगों को? उन सारी चीज़ों का हम सामना करते हैं और उसी में गिर जाना हमारे आपसी संबंदों को खराब कर देता है, दुख होता ह बहुत मेरे को तो होता है प्रभू को भी होता है बहुत दुख होता है प्रभू के सामने भी ऐसा ही हुआ था प्रभू येशु के चेले हैं बारा चेले हैं प्रभू के आसपास रहते हैं आपस में लड़ाईयां कर रहे हैं किस बात लड़ाई कर रहे हैं कौन महान बड़ा क काम करना येशू मेरे एक बेटे को अपने दाएं और एक बेटे को अपने बाएं बिठा लेना उतने में और जल गए औरों को प्राबलम हो गई क्यूंकि सब को येशू के पास रहना है हर कोई जो में बंदा है उसके साथ नंबर वन उसका close friend होना चाहता है और इसलिए ये य दूसरे पर दोश लगाना ये कब शुरू हुआ जिस दिन दुनिया में पाप आया उस दिन एक दूसरे पर दोश लगाना शुरू हो गया आदव ने बोला इसने मुझे दिया था फल खाने के लिए और इस परकार एक दूसरे पर दोश लगाना हम बाइबल में भरी पड़ यदि आपके दो बच्चे भी हैं, अगर उनका आपस में जगडा हो गया, उनकी नहीं बनती, क्या आप माता पिता जो है, क्या आप उनको ये शिक्षा देंगे नहीं, तुम ऐसे करो तुम अलग-अलग रहो, अलग-अलग कमरा लेलो, किसी से बात मत करो एक दुझे से, क्या माबाब खुश होंगे, आप क्या देखना चाहेंगे, आपके बच्चे एक दूसरे के साथ अच्छे रिष्टे में रहें, हमारा पिता भी यही चाहता है, इसलिए आपसी सम्मंदों के प्रती हमारा समर्पित होना, यह आटोमेटिक नहीं हो जाएगा, चर्च में अच्छ अच्छे समंद हैं, और बड़ा मजा आ रहा है, ऐसा मजा नहीं आता उसमें, उसमें दुख होता है, उसमें हम हर्ट होते हैं, उसमें बार-बार शमा करना, प्रैक्टिस करना पड़ता है, बार-बार दूसरों को माफ करना, रात में 12 बजए अगर नींद नहीं आ रही है, किसी और व्यक्ति के द्वारा तो हम रात में विस्तर में लेट के उस व्यक्ति को कोसेंगे नहीं हम अपने विस्तर से उठके अपनी कुरसी पे बैठके या अपने विस्तर पर लेटे लेटे जिस व्यक्ति के कारण हम सो नहीं पा रहे हैं, उस व्यक्ति के लिए हम प्रात्ना करेंगे कठिन है, आपसी समद्ध एकदम से ठीक नहीं हो जाते हैं, अपने आप ठीक नहीं हो जाते हैं उनके लिए तियाग करना पड़ता है उनके लिए परमेश्वर से मदत और हिम्मत मांगनी पड़ती है प्रभु येश्व के अंदर वो धीरज था ऐसे लोगों के साथ रहना जिनकी आपस में नहीं बनती है जो स्वार्थी है जो प्रभु की शिक्षा को ग्रहन करकरके लेकिन उनके अंदर असर नहीं हो रहा है तीन साल से प्रभु के वचन रोज सुने आप लोग तो हफते में एक बार सुनते हैं न प्रभचन चेले लोग हर रोज सुनते थे फिर भी चेलों के बीच में आपस में जगड़े होते थे इस बात पर कि कौन महान है, कौन बड़ा, कौन नीचा इस बात पर लेकिन येशु मसी जानता था कि जो यहूदा है वो चोर है येशु मसी फिर भी उसके साथ तीन साल तक रहा तो जब बाइबल आप लोगों को ये सिखाती है कि आपस में अपने संबंद अच्छे करो आपस में एक दूसरे की सेवा करो, एक दूसरे के साथ मिल जुल के रहो और अपने इशुस को सौट आउट करो, वरक आउट करो, भले टाइम लेलो लेकिन इच्छा तो रखो, प्रातना तो करना शुरू करो, परमेश्व कर सकता है लेकिन अगर आपके, इस चीज के प्रती आप लोगों का समर्पित होना बहुत बहुत ज़रूरी है तो हमारी पहली जिम्मेदारी क्या है? कि हम कलीसिया में, हम एक समुदाय के हिस्सा होने के लिए और उस में मजबूत संबंदों के लिए पढ़ें क्या? रचे गए हैं प्रभू ने हमें बनाया ही इस बात के लिए है और जब हम एक सम्बंद में आ जाते हैं तो दूसरी बात दो आज मैं आपको सिखाना चाहता हूँ वो यही है कि being a part of a community brings responsibility अगर आप एक समुदाय का हिस्सा है अगर आप एक समाज का हिस्सा है अगर आप एक जुंड का यदि आप एक हिस्सा है उसमें फिर जिम्मेदारियां होंगी जो आपको निभानी पड़ेंगी समुदाय का हिस्सा होने समुदाय का हिस्सा बनने पर हमें जिम्मेदारियां भी निभानी पड़ती है और ये किसी भी सम्बंद के बारे में ऐसा है ये उचित है अब क्या आपस में वो देखो चेले जो है न वो येशु मसी के साथ तीन साल की छुट्टी मनाने नहीं आये थे कि येशु मसी के साथ तीन साल तक छुट्टियां मनाएंगे Holiday with Jesus और अराम से रहेंगे और होटल में बटन दबाएंगे खाने वाला खाना ले आएगा सफाई वाला सफाई कर जाएगा और अब येशु के साथ हम घूमा करेंगे ये तो holiday है ना ये holiday पर करते हैं लेकिन ऐसा नहीं था उनको काम करने थे एक साथ रहना है अगर 12-13 लोगों को तो उसके लिए कुछ प्रबंद करना पड़ता है अगर आपे जिस घर में रहते हैं क्या वो उस घर को maintain नहीं करना पड़ता पताईए उस घर में कुछ काम काज नहीं करना पड़ता जहां पे हम रहते है उसी प्रकार ये कलीसिया बाइबल कहती है इफीसियों उसके दूसरे अध्याए में लिखा हुआ है कि जो कलीसिया है जो चर्च है परमेश्वर का परिवार है परमेश्वर क्या है परिवार है और हम उसके परिवार के सदस्य है बहुत से चोटी चोटी जिम्मेदारियां थी जो उनको निभानी पड़ती थी येशु ने कहा तुम जाओ और मेरे लिए मेज तयार करो चेलों को कहा उसने मेज तयार करो येशु ने कहा तुम जाओ मेरे लिए सिक्का लेकर कर कि आओ मचली का मुझ खोलो सिक्का मिलेगा प्रबंद करो क्यूं मुझे टैक्स भरना है येशु ने क येशु ने कहा कि तुम जाओ और मेरे लिए गधी का बच्चा तुमको मिलेगा प्रबंद करो arrangement, responsibility, छोटे-छोटे काम येशु ने अपने चेलों को दिये थे मेरे लिए table arrange करो, मेरे लिए गधी का बच्चा arrange करो मेरे लिए पैसे arrange करो, मुझे tax भरना है उस प्रकार अलग-अलग जिम्मेदारियां थी जो उनको करनी पड़ती, जो येशु का चेला था वो किस बात की जिम्मेदारी करता था? येशु ने अपने चेलों के साथ गहरा संबंद स्थापित किया येशु उनसे इतना प्रेम करता है, जिन्दा हो जाने के बाद येशु मसी ने उन लोगों को 40 दिनों तक कितने लोगों को दर्शन दिये? पांच-सो लोगों को येशु ने दर्शन दिये अपने चेलों के साथ येशु मिलता जुलता रहा, लेकिन अंत में क्या हुआ? जो आखरी दिन था जिस दिन येशु को जाना था, येशु ने क्या बोला उन लोगों को? तुम जाओ और चेले बनाओ ये जिम्मेदारी येशु ने सौंपी है, तो ये जिम्मेदारियां है, हमारी कलीसिया में, हमारी अलग-अलग जिम्मेदारियां है हमने सीखा है कि येशु मसी कलीसिया में हमारे आपसी संबंद, इसके प्रती हमें समर्पित होना है और दूसरा हमने देखा एक कलीसिया में हमारी जिम्मेदारियां और जिनके प्रती हमको समर्पित होना है येशुमसी काम को पसंद करते हैं येशुमसी जिम्मेदारियों को पसंद करते हैं येशुमसी स्वयम काम करते हैं येशू मसी ने कहा, येशू ने कहा, मेरा पिता आज तक काम कर रहा है, और देखो मैं भी काम कर रहा हूँ, जिम्मेदारी निभार रहा हूँ, किस ने कहा जवाब दें? ये किस ने कहा? येश्यू ने कहा, ये हुन्ना 5 के 17 में लिखा है My father is always at his work मेरा पिता हमेशा काम करता है आज तक काम कर रहा है और मैं भी काम कर रहा हूं और हम जानते है कि येश्यू को जो जिम्मेदारी सौंपी गई थी जो उसके पिता ने येश्यू को जो काम दिया था येशु ने उस काम को पूरा किया येशु पिता परमेश्वर से कह रहे है हे पिता जो काम तुने मुझे इस धर्ती पर दिया था करने के लिए उस काम को पूरा करके मैंने तेरे नाम को महिमा दी है हम सब रभु को महिमा देना चाहते हैं? कितने लोग हैं? हम खुदा को महिमा देने का एक ये भी तरीका है, जो तरीका हमें अपनाना है, खुदा को महिमा देने का परमेश्वर के नाम को भजन करने का उसके नाम की अराधना करने का तरीका केवल गीत भजन गाना नहीं है, अपना-पना काम भी पूरा करना है, कलीसिया में अपनी पिता ने दिया था उसको पूरा करके अपने पिता के नाम को महिमा पहुंचाई आपको येशु नाम सत्संग के लोगों को अगर आप पिता के नाम की महिमा करना चाहते हैं वो काम जो आपको पिता ने सौंपा है उसको पूरा करने के लिए आपको समर्पित होना पड़ेगा अपने मरतेदम पे येशु मसी ये जो शिक्षा है टैलेंट्स की जो शिक्षा है तोडों का जो दृष्टान थे वहां से हम सीखते हैं येशु मसी हमें यही सिखाते हैं वहां से भी मती 25, 14, 30 में इस कहानी को आप घर जाके पड़ सकते हैं उसके द्वारा भी हम यही सीखते हैं कि परमेश्वर ने हम सब को वर्दान दिये हैं परमेश्वर ने हम सब को सारे बोले परमेश्वर ने मुझे कुछ ना कुछ वर्दान दिया है परमेश्वर ने कुछ खूबियां आपके अंदर डाली है पवित्रात्मा के वर्दान आपके अंदर डाले है और उन वर्दानों का आपको इस्तिमाल करना है परमेश्वर ने आपको जो दिया है इसलिए दिया है ताकि आप उनका इस्तिमाल करें कलीसिया में एक दुसरे की सेवा करें और ये वचन हम ये शिक्षा भी हम बाइबल से हम देखते हैं येशु ने उनका चेला था पत्रस और येशु मसी ने जब मर के जिन्दा हुआ उसको दर्शन दिया और जिस समय वो मचली पकड़ रहा था उसको सारी रात मचली पकड़ने पर उसको मचली नहीं मिली सुबा के समय प्रभू ने दर्शन दिया और प्रभू ने कहा इस प्रकार कर और बहुत सारी मचली उसने खटी कर ली और इतनी सारी मचली खटी कर ली कि जाल क्या हुआ फटने लगा उसके बाद येशु ने उसे पूछा पत्रस क्या तु मुझसे प्यार करता है दुबारा पूछा पत्रस क्या तु मुझसे प्यार करता है तीसरी बार पूछा पत्रस क्या तु मुझसे प्यार करता है उसके बाद प्रभु ने सिरफ वहीं पे नहीं छोड़ दिया ओ तु मुझसे प्यार करता है हाँ हाँ पत्रस मैं भी तुझे प्यार करता हूँ वहीं पर खतम नहीं कर दिया प्रभू ने अगर पत्रस परमेश्वर को प्यार करता है अगर पत्रस येशुमसी को प्यार करता है वो बात तो clear हो गई हाँ तू मुझे प्यार करता है तो प्रभू ने कहा उसके बाद कि अब तू जा और मेरी बेडों की रक्षा कर मेरी बेडों की रखवाली कर काम दिया उसको प्रभू ने करने के लिए सिरफ लव रिलेशन्शिप नहीं रखा responsibility दे दी अगर आप कलीसिया में प्रभू के साथ अपना संबंद रखते हैं और एक दूसरे के साथ भी संबंद रखते हैं तो फिर आपकी कुछ जिम्मेदारिया भी हैं चर्च में, कलीसिया में, सत्संग में आपकी कुछ जिम्मेदारिया हैं जो आपको निभानी है पत्रस के साथ यही हुआ प्रभुने उसे कहा तू प्यार करता है हां करता हूं तो प्रभुने बोला चल अब तू जा काम कर और मेरी सेवा कर प्रेरतों के काम उसके एक के आठ में प्रभुने कहा कि मैं जाओंगा पवित्रात्मा तुम्हारी उपर आएगा और जब पवित्रात्मा तुम्हारी उपर आएगा तो तुम क्या करोगे तुम मेरे गवा बनोगे हम लोग जो पेंटिकॉस्टल जैसे जो लोग है हमारे अंदर एक जुनून है वो क्या है पवित्रात्मा से भर के अन्य भाषा बोलने का मेरे अंदर मुझे अच्छा लगता है बहुत से लोग है जो पवित्रात्मा में होके मगन होके जूम के अराधना करते हैं प्रात्ना करते हैं अन्य भाषा में प्रात्ना करते हैं दुष्टात्मा ये निकालते हैं लेकिन प्रभू ने क्या कहा पवित्रात्मा अगर तुमारे अंदर होगा तो सिर्फ ये ही तुमारे चिन नहीं होगे अगर पवित्रात्मा तुमारे अंदर होगा पवित्रात्मा तुमारे उपर आएगा पवित्रात्मा और तुम क्या करोगे मेरे नाम के गवाह बन जाओगे तुम दूसरों को मेरे नाम की गवाही दोगे गवाही देना क्या है एक काम है बोलो गवाही देना काम है इस काम के प्रतिक्याम समर्पित है इस जिम्मेदारी के प्रतिक्याम समर्पित है पवित्रात्मा पाके अन्य भाशा बोलने की इच्छा तो हम रखते हैं लेकिन पवित्रात्मा पाके गवाही देने की इच्छा कितने रखते हैं पवित्रात्मा से भरके प्रभू के नाम को दूसरों में बताने के लिए प्रचार करने के लिए दूसरों को प्रभू का रास्ता बताने के लिए उसमें कितनों की रूची है सोचने की बात है न प्रभू ने हमें कलीसिया में सिर्फ हर संडे आके और दो घंटे बैठके और आदा घंटा लोगों से बाच्चीत करके और फिर फोटो की चवा के जाने के लिए नहीं चुना है आप लोगों की कलीसिया में जिम्मेदारियां है और हम दीरे दीरे आपको इसको और सिखा आपके घरों में आके भी हम आपको इस बात को और सिखाना चाहते हैं आपको घरों में आएंगे, आपको सिखाना जाते हैं इस बात के बारे में, कि भाया तुम्हारा काम केवल चर्च में आके बैठना नहीं है, आपको चर्च में काम करना है, आपको प्रभू येश्व मसी का संदेश अपने दिलों में ले जाकर के बाहर दूसरों को बताना है, दूसरों की सेवा करनी है, दूसरों के दास आपको बनना है, तुम्हारा ध्यान प्रभू रक influence तुम्हारे लिए सब कुछ करेगा, तुम्हारे लिए चमतकार भी करेगा, बिमारियां भी दूर करेगा, तुम प्रभू के राज में कितने कारेरत हो, तुम प्रभू के राज में कितने एक्टिव हो, इन बातों को सोचने की जरूरत है, कलीसिया तभी हेल्दी मानी जाती है, अगर कलीसिया का हर व्यक्ति सेवा के काम में लगा हुआ है मेरे पीछे जोर से बोलें अपना हाथ उपर उठाएं और प्लीज सब मेरे पीछे जोर से बोलें कलीसिया तभी स्वस्त मानी जाती है जब कलीसिया का हर एक व्यक्ति सेवा के काम में लगा हुआ होता है आपका स्वस्थ होना अलग बात है भाईया हम चर्च के स्वस्थ होने की बात कर रहे है आप तो ठीक आपकी बिमारी दूर हो गई ठीक है हम चर्च की बिमारी दूर करने की बात कर रहे है उसके लिए ध्यान है अपनी बिमारी दूर करने के लिए ध्यान है चर्च बिमार है अगर आप चर्च में सेवा नहीं कर रहे हैं यह बाइबल का कथन है इफीसियों की समय नहीं है अभी खतम करते हैं दो मिनिट में इफीसियों की पत्री में हम देखते हैं कि जो पादरी होते हैं जो चर्च के जो लीडर होते हैं अगवे होते हैं हमारा काम क्या है आप लोगों को सेवा के कामों के लिए तयार करना ये हमारा काम है तो सोचिए भायो बेनों आप लोग जिम्मेदारियां निभाने के लिए कलीसिया में अपनी जिम्मेदारियां जानने के लिए इंट्रेस्टिड हो कितने लोग जानना चाह अगले हफ़ते आप जरूर चर्च में आएं, अगले हफ़ते मैं आप लोगों को सिखाऊंगा वचन में से आपकी जिम्म, what are your responsibilities as a church member, कलीसिया के member होने के नाते, लगातार सत्संग में यदि आप आते हो, आपकी क्या जिम्मेदारियां है, आपका क्या रोल है, आप क्या करें आपकी क्या करेंगे, Bible हमको सिखाती है कि Paulus सिखाता है और वो क्या कहता है, Paulus कहता है कि जिस प्रकार एक शरीर होता है हमारा और उस एक शरीर में अलग-अलग अंग होते हैं, अपना सारे अपना दाहिना हाथ दिखाएं, ओके दाहिना हाथ, very good, यह यह दाहिना ही है, अप अपना नाक दिखा दें, प्लीज, हम बोलते हैं ना बच्चों को, show me your nose, अभी आप दिखाएं, show me your nose, किदर है आपका nose, okay, Paulus कहता है, यह मैंनी कहरा, कौन कहरा है, Bible का वचन कहरा है, क्या, जिस प्रकार एक शरीर होता है, उसमें अलग-अलग अंग होते हैं, अलग-अलग अंगों का अलग-अलग काम होता है, अब अपना खाना नाक में डाल सकते हैं, Paulus क्या कह रहा है, इस बड़ी सधारन सी बात के द्वारा वो बड़ी गहरी बात सिखाना चाहता है, वो कहता है, जिस प्रकार हमारा शरीर होता है, उस शरीर में अलग-अलग अंग होते हैं, अ अलग-अलग अंगों को अपना-अपना क्या करना है, काम करना है, समझ में आ गया, प्रभु के वचन ने बड़ी आसानी से समझा दिया, हलेलुया, आपका काम है कोई चर्च में, जितने भी लोग यां बैठे हैं, आप चार महीने से आ रहे हो, थोड़ा सा न मैं पुराना हो कात ऐसी जिम्मेदारियां हैं, जो कलीसिया के लोगों की हैं, जो आपकी जिम्मेदारियां हैं, अगले हफते खास तौर पे, मैं आपको देने के विशे पर सिखाऊँगा, कौन सा विशे? देने का, हमारी giving मतलब हमारा दान देना हमारा दश्वांच डालना हमारा भेंट डालना इन चीजों हम अपने धन को केसे समझते हैं मेरी तन्खा, मेरी कमाई मेरे लिए क्या है वो कमाई मेरी है उसमें से क्या मुझे प्रभू के राज में देना है क्या प्रभू के राज में वही देंगे जिनके पास जो पैसे वाले हैं क्या प्रभू सिरफ अमीरों को बुलाता है देने के लिए मैं तो गरीब हुँ न, मेरी तन्खा तो कम है गुडगाओ शहर तो बड़ा, महंगा शहर है सब कुछ तो महंगा हो रहा है तो मैं नहीं दूँगा और लोग हैं वो देंगे मैं थोड़ा बहुत देंगा मैं भी हिस्ता बन जाओंगा लेकिन मेरे को जादा नहीं देना है इन सारे विश्यों पर हम सीखेंगे बाइबल हमें अगले हफ़ते हम सीखेंगे